भक्ति, भजन और प्रवचन के अद्बुद संगम में डूबने के लिए सब्सक्राइब करें आस्था टिवी के यूट्यूब चैनल को और ताजा अपडेट के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करना न भूलें सुत पुराने ने प्रियाक्तिर्थ में कहा सुनो महत्मव प्रसन्नास्चसदेवानां शेत्र महात्मवेत्वे चंद्रस्या यशसे तात्रां नामना चंद्रस्या शंकर नामना चंद्रस्या शंकर भगवान चंद्र के नाम से वहां सुन्दर जोती सुरूप में भगवान प्रगट हुए हैं और इस जोती का नाम है सोमेश्वरस्च नामना असिद्धि ख्यातो भुवन्नम् ट्रयक्षय प्रुष्टा दे रोगाना जो कोई मानव आदर के साथ स्वमेश्वर महदेव की पूजा करे शयरोग कुष्टरोग आदी रोगों सभी रोगों में से वो मुक्त हो जाएगा इसलिए अवसर मिले तो स्वमेश्वर महदेव की पूजा करे विशेष्परकार के शंकरजी की पूजा और पूजा नहो सके तो दर्शन करे तो दर्शन करे तो सरव पापात प्रमोच्वियते जिवन के सभी पापों में से मुक्त होकर ओशीव लोग का अधिकार होगा और बगवान महादेव का लोग उनको मिलेगा जो समिश्वर महादेव का दर्शन करें बगवान व्यास का वचन है संसाय के सभी सुख को पाकर अभिष्टफल को पाकर अंत में उनका शरीर जब शान्त हो जाएगा तब भगवान महादेव के लोग का अधिकार होगा उनको स्वर्ग का सुख मिलेगा जो कोई स्वमेश्वर महादेव का दर्शन करें और कोई दर्शन न कर सके तो इस स्वमेश्वर महादेव के कथा शरवन करें एक कथा सुने तो उस मानव को स्वमेश्वर महादेव की आत्रा पूजा अर्चन दर्शन का फल कथा शरवन मात्र तह एक कथा सुनने मात्र से सरवान कामान वापनोती उसकी सभी कामना उत्पतिम्श्रा जो कोई सुमनात महादेर की उत्पति की कथा सुने तो बाप परान नरहां सरवान कामान वापनूति सर्वापे प्रमुच्यते वो मानाव जीवन के सभी पापों में से मुक्त हो जाएगे और उनकी मुनो कामना पूर्ण हो जाएगी जो को सुमेश्वर महादेव के जो प्रागट्य की कथा सुने उत्पति की कथा सुने उनकी महिमा है झाल झाल